हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आज का जो टॉपिक है हम चूज किए बच्चों nuclear weapons, यानी कि परमाणु बम। क्या होते हैं परमाणु बम, ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आए दिनों आप लोग आजकल न्यूज़पेपर में सुनते रहते हो कि ukraine और Russia में जो विवाद है, जो तनाव है, वो स्थितियां world war 3 यानी कि बच्चों तृतीय विश्व युद्ध की तैयारी भी करवा सकती है। तो है क्या, हो क्या रहा है वहां पर, क्यों बच्चों ये रूस जैसे, अमेरिका जैसे कुछ देश इन nuclear weapons के बलबूते पे अपने आप को इतना शक्तिशाली मानते हैं? अगर बच्चों मैं इतिहास उठाकर आपको बताऊं तो आपने सुना होगा कि जब परमाणु बम हिरोशिमा और नागासाकी पर डाला गया था, उस टाइम पर वहां जो तबाही हुई थी वो तबाही बहुत ज्यादा खतरनाक तबाहियों में से एक तबाही थी। एक nuclear bomb ने पूरे शहर को खल्लास कर दिया, पूरा तबाह कर दिया, पूरा बर्बाद कर दिया। लगभग 1,26,000 से ज्यादा लोगों की मौत हुई। आज भी वहां के लोगों में वंशागति बच्चों कह सकते हैं कि इतने ज्यादा प्रॉब्लम होते हैं, बीमारियां होती है, जस्ट क्योंकि उनके यहाँ पर nuclear bomb गिरा था। तो ये nuclear bomb में ऐसा क्या होता है, क्यों ये बम बहुत ज्यादा हानिकारक होते हैं और ये बच्चों पूरी पृथ्वी को भी बर्बाद कर सकते हैं? मानिए बच्चों ये परमाणु बम इतने ज्यादा ताकतवर है कि ये पूरी की पूरी अर्थ को तबाह कर सकते हैं। होता क्या है इनमें, ये बहुत ही बड़ा जानने का और बहुत ही रोचक दिलचस्प चीजें हैं जो आपको पता होना चाहिए। एक तरफ हिरोशिमा के ब्लास्ट की बच्चों तस्वीर है और दूसरी तरफ है नागासाकी। दोनों ही बच्चों जगह शहर तबाह हो गए। वहां लगभग अनगिनत लोगों के अंदर वंशागति बच्चों वंशानुगत जो खामियां होती है वो पाई गई। वहां का डीएनए खराब हो गया है ना, उनके सभी लोगों के अंदर बेटा रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स आ गए। वहां के लोगों के बच्चों आज भी प्रॉपर तरीके से उनका बर्थ नहीं हो पाता, उनमें बहुत सारे विकार आते हैं जस्ट क्योंकि वहां पर बम गिरा था। तो क्या है ये परमाणु बम, क्यों इतना खतरनाक है, क्यों हम इससे इतना डरते हैं, ये बहुत बड़ा प्रश्न है।
तो आओ थोड़ा सा हम परमाणु बम के बारे में समझने का प्रयास करते हैं। परमाणु बम की बात करें बच्चों तो परमाणु बम बेसिकली बनाए जाते हैं एक कॉन्सेप्ट है जिसे बोलते हैं हम लोग नाभिकीय विखंडन। क्या होता है ये नाभिकीय विखंडन? बहुत ही बच्चों दिलचस्प टॉपिक है ये। ये नाभिकीय विखंडन किस प्रकार से प्रयोग में लाया जाता है? आपने सुना होगा सूर्य में अनगिनत ऊर्जा और ऊष्मा मिलती है। वो कहां से इतनी ऊर्जा आती है बच्चों? तो जो परमाणु बम बनते हैं वो नाभिकीय विखंडन की बच्चों प्रोसेस होती है। और जो बच्चों सूर्य के पास अथाह ऊर्जा होती है वो ऊर्जा का स्रोत होता है नाभिकीय संलयन। यानी बच्चों ये नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन कुछ अजीबो गरीब नाम आप लोग सुन रहे हो। आइए पहले इन नाभिक की थोड़ी सी पड़ताल करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्या होता है नाभिक? बेटा आपकी दुनिया का चाहे वो कोई भी कण हो, कोई भी, वो तीन चीजों से मिलकर बना है। एक होता है इलेक्ट्रॉन, दूसरा होता है बेटा प्रोटॉन, और एक होता है न्यूट्रॉन। तो बेटा जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है ये पाए जाते हैं किसी भी परमाणु के नाभिक में। अब नाभिक क्या होता है? नाभिक किसी भी परमाणु का केंद्र होता है जहां पर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। बस आपको इतना जानना है कि एक बच्चों किसी भी चीज की, किसी भी तत्व की, चाहे मैं बच्चों कोई भी एलिमेंट बोल लूं, सोना चांदी हीरा, कोई भी कुछ भी कुछ भी, हर बच्चों कण, कितना भी बच्चों पृथ्वी पर कितना भी बड़ा कण क्यों ना हो, कोई भी कण हो, पानी का कण भी क्यों ना हो, हर कोई कण तत्वों से मिलकर बना है और हर तत्व के अंदर बच्चों एक संरचना होती है और ये परमाणु संरचना तीन चीजों से मिलकर संपूर्ण होती है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अब बच्चों ये जो नाभिक है, बाकी सबके नाभिक में से बहुत हमको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, ये बड़े स्टेबल होते हैं, इनको दुनियादारी से इतना मतलब नहीं होता। लेकिन आपके पूरे पृथ्वी पर पाए जाने वाले कुछ ऐसे तत्व हैं जिनका बच्चों थोड़ा सा दिमाग घूमते फिरते रहता है। एग्जाम्पल के लिए लोहा चांदी अगर ले लेते बेटा, लोहा चांदी सोना तांबा, ये तो कुछ भी नहीं है, इनके अंदर का नाभिक बड़ा स्टेबल है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन कुछ ऐसे ऐसे तत्व भी पाए गए हैं जिनका नाभिक बड़ा उतावला रहता है। यानी बच्चों प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होता है वही नाभिक है, लेकिन एक ऐसा तत्व बच्चों, आपने यूरेनियम का नाम सुना होगा। ये यूरेनियम जो होता है बेटा, ये यूरेनियम एक ऐसा तत्व है जो कि रेडियो एक्टिव है बच्चा। रेडियो एक्टिव का मतलब होता है विकिरणों बच्चों निकलते रहती है इससे। ये कैसा होता है बेटा? रेडियो एक्टिव होता है, विकिरणों का बड़ा स्रोत होता है ये। अब बच्चों यूरेनियम का प्रयोग करते हैं नाभिकीय विखंडन में, लेकिन नाभिकीय संलयन में उल्टा होता है बेटा। सूर्य के पास होता है नाभिकीय संलयन, जहां पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलकर के क्या करते हैं, हीलियम बनाते बेटा। दो हाइड्रोजन के कण मिलकर के एक हीलियम बनाते हैं और सन में ये प्रोसेस चल रही है, जिसके कारण सूर्य में ऊर्जा मिलती है। तो ये कहानी अलग है, वो नाभिकीय संलयन है और ये किस्सा सन में होता है, इसीलिए वहां पे ऊर्जा है। सो, सोच लो बच्चों कि नाभिकीय संलयन यानी कि दो हाइड्रोजन के तत्व बच्चा, आपने सुना होगा पानी में पानी H2O से मिलकर बनता है। सोचो अगर वही के वही बच्चों दो एटम, दो H परमाणु आपस में जुड़ते हैं, तब निकलने वाली ऊर्जा सूर्य के अंदर मिल रही है, वो कितनी अपार ऊर्जा है। बस बच्चों वहीं से आपके दिमाग में अब धीरे धीरे कॉन्सेप्ट आएगा यूरेनियम का। अब यूरेनियम बेटा हम प्रयोग में ला रहे हैं, चलो इसको एक पल के लिए हटा दिया जाए कि नाभिकीय संलयन क्या होता है, क्योंकि वो सूर्य में हो रही है। हम बात करते हैं नाभिकीय विखंडन की, जो पृथ्वी पर हो रही है, हम मनुष्य कर रहे हैं, हम बन, बम बना रहे हैं। क्या है ये नाभिकीय विखंडन बच्चों? बहुत अलग होता है। नाभिकीय विखंडन में एक परमाणु को अलग-अलग परमाणुओं में तोड़ा जाता है। समझो इसको कि मेरे पास में यूरेनियम के नाभिक के ऊपर बच्चों, जैसे आप लोग नदी में पत्थर फेंकते हो, गोते लगाते हो, वैसे ही अगर मैंने क्या कर दिया, यूरेनियम का बच्चों एक परमाणु था मेरे पास में, और क्या कर दिया मैंने, इसके ऊपर न्यूट्रॉनों को छोड़ दिया। ये एन को मैंने इस यू पर छोड़ दिया, U for uranium, N for neutron. ये बच्चों बहुत ही सोचने वाली बात है, ये न्यूट्रॉन बहुत उदासीन है, इसका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जब ये यूरेनियम के नाभिक पर पड़ता है बच्चों, तो ये यूरेनियम, ये जो बच्चों अभी तक शांत बैठा था, ये यूरेनियम, यूरेनियम उतावला हो जाता है, उत्तेजित हो जाता है और अपने छोटे छोटे भाई बहनों में विभक्त हो जाता है। ये यूरेनियम दो छोटे छोटे बच्चों, छोटे यानी कम अणुभार वाले परमाणुओं का निर्माण करता है, लेकिन साथ में तीन न्यूट्रॉन को और निकाल देता है। प्लस निकलती है बेटा इतनी ऊर्जा, इतनी ऊर्जा कि एक बारी में जो निकलने वाली ऊर्जा है वो बच्चों कई हजार टन कोयले को जलाने से मिलती होगी, उतनी एक यूरेनियम परमाणु के फटने पर मिल जाती है।
यही कॉन्सेप्ट का प्रयोग करते हैं बेटा न्यूक्लियर वेपन यानी कि परमाणु बम में। क्या होता है यह बच्चों, परमाणु बम जो है यह काफी तगड़ी तरीके से रिएक्ट करता है। दो प्रकार से करते हैं बेटा इसको विखंडित। विखंडन मतलब तोड़ना। तो यूरेनियम बच्चों जनरली क्या होता है, जैसे ही किसी न्यूट्रॉन को छोड़ा जाता है इसके ऊपर, तो ये यूरेनियम क्या करता है बेटा, दो छोटे-छोटे परमाणुओं में विभक्त होता है, प्लस बच्चों तीन लगभग साथ में इसके न्यूट्रॉन निकलते हैं। तीन क्या निकलते हैं, न्यूट्रॉन निकलते हैं। अब ये तीन न्यूट्रॉन है बेटा, ये तीन न्यूट्रॉन क्या करेंगे, अगले तीन यूरेनियम पे फिर से जाएगी। अब आप बोलोगे मैम ये इतना यूरेनियम कहाँ से मिलता है? अरे भाई ये तो एक ही परमाणु है। और अगर मैं बात करूं बच्चों यूरेनियम का इतना बड़ा अगर डब्बा है, मान लो मेरे पास में इतना सा यूरेनियम है, उसमें कई बच्चों परमाणु होते हैं, लाखों करोड़ों परमाणु इतने से यूरेनियम में रहेंगे। अरे इतनी सी डब्बी में भी ढेर सारे परमाणु होते हैं। तो इतना सा एक ग्राम, एक ग्राम यूरेनियम भी बहुत है किसी जगह को तबाह करने के लिए। तो बस बच्चों वो एक ग्राम यूरेनियम में मान लीजिए कम से कम नहीं फिर भी अगर लाखों परमाणु है, एक ग्राम यूरेनियम में लाखों परमाणु है, तो वो इनफ है किसी जगह को तबाह करने के लिए। तो बच्चों एक यूरेनियम का परमाणु पे न्यूट्रॉन मारा है मैंने, अगर बच्चों ये निकलने वाले और बच्चों तीन न्यूट्रॉन और तीन यूरेनियम पर पड़ेंगे तो सोचो कि फिर से तीन न्यूट्रॉन निकलेंगे, फिर से तीन न्यूट्रॉन निकलेंगे, फिर से तीन न्यूट्रॉन निकलेंगे और ढेर सारी ऊर्जा, और ये बनती है चैन रिएक्शन। इसको बोलते हैं बच्चों चैन रिएक्शन, जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास टेंथ में, क्लास ट्वेल्थ में आपको हर बारी पूछी जाने वाली मोस्ट आईएमपी। ये चेन रिएक्शन बच्चों ऐसे ही अब ये तीन न्यूट्रॉन, ये तीन न्यूट्रॉन, ये तीन न्यूट्रॉन, अब बच्चों आगे आने वाले एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ यूरेनियम से टकराएंगे। और ये बच्चों सिर्फ पलक झपकते प्रक्रिया होती है और इतनी ऊर्जा निकलती है, इतनी ऊर्जा निकलती है बच्चों के आपको बता दूं कि ये किसी भी जगह को तबाह कर सकती है। अगर आप एक किलो यूरेनियम को बेटा ऐसे ही खुले में छोड़ दोगे न्यूट्रॉन को मार करके, बस बच्चों समझ जाओ कि वो पूरा इलाका खत्म। इवन बच्चों भारत में अगर किसी जगह पर डाल दिया जाए तो हो सकता है कि वो पूरी जगह तबाह हो जाए, इतना खतरनाक है ये। पर बच्चों आप लोगों ने ये तो सुना ही होगा किसके बारे में, आप सभी लोगों ने बच्चों परमाणु बम के बारे में सुना ही होगा कि परमाणु बम का हम प्रयोग करते हैं किसी जगह को तबाह करने में। पर बच्चों आपने ये भी सुना होगा कि हम न्यूक्लियर रिएक्टर्स का भी यूज करते हैं बच्चों। न्यूक्लियर रिएक्टर यानी कि कुछ इस प्रकार से ये होते हैं किसी भी नियंत्रित विखंडन श्रृंखला का हिस्सा। जब बच्चों इस तबाही को हम कंट्रोल कर लेते हैं, जब बेटा हम इसको कंट्रोल करते हैं, हम जब इस चेन रिएक्शन को कंट्रोल कर लेते हैं, हम इन न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर लेते हैं, ये जो न्यूट्रॉन निकले ना एक्स्ट्रा यहाँ पर, ये जो न्यूट्रॉन निकले हैं, इन सभी न्यूट्रॉनों को हम अगर कंट्रोल कर लेते हैं बच्चों, तो नाभिकीय रिएक्टर बनते हैं जिससे हम विद्युत उत्पन्न करते हैं। पर अगर ये कंट्रोल नहीं होती बच्चों, तो तब एक परमाणु से बम निकलकर बच्चों ऐसे ही तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं और बच्चों होती है तबाही, बूम। और यही होता है किसी भी परमाणु बम का सिद्धांत। तो बच्चों परमाणु बम सिर्फ और सिर्फ किसी जगह पर जला करके बहुत ज्यादा उष्मा और ऊर्जा के कारण तबाही ही नहीं मचाता, हानिकारक रेडियो एक्टिव किरणें जैसे कि गामा किरणें, अल्फा किरणें, बीटा किरणें और भी बच्चों जाने जाने बहुत सारी ऐसी ऐसी विकिरणों को उत्पन्न करता है जो कि आपके शरीर में कई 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 सालों तक आपके बच्चों के बच्चे, बच्चों के बच्चे, आपके बच्चे, आपके बच्चों के बच्चे, उनके भी बच्चे, सबके बच्चों के बच्चे, कम से कम बच्चों 10-12 जनरेशन तक भी इसका असर रह सकता है। सोचो कि ये इतना डेंजर होता है, पूरा डीएनए खराब कर देता है बेटा ये। आज भी जापान में जब बच्चों उस जगह पे हिरोशिमा नागासाकी के इलाकों के आसपास के जगहों पे जब जन्म होता है तो बेटा बहुत ज्यादा विकार पाए जाते हैं उनके जन्म में। क्यों? क्योंकि बस अमेरिका ने वहां पर bomb blast कर दिया था, वो भी परमाणु बम। तो बच्चों अगर आप लोगों को लगता है, आपका सजेशन क्या है कि क्या परमाणु बम होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? अगर आपको लगता है कि यस मैम कई बारी हमें सुरक्षा के लिए रखना है, कई बारी आप लोग बोलोगे कि मैम अदर चीज़ों के लिए ज़रूरी है, जैसे कि बेटा इसका सही जगह पर अगर उपयोग किया जाए तो ये अच्छा है, लेकिन गलत जगहों पर ये सिर्फ तबाही करेगा, बहिष्कार करेगा, कुछ नहीं कर सकता। तो आप लोग बच्चों बता सकते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों का इस पर मत क्या है। ये बच्चों एक तस्वीर है जो मैं लेकर आई हूँ हिरोशिमा की तबाही के बाद। देख सकते हो बेटा दूर दूर तक आपको एक परिंदा भी फड़फड़ाता नजर नहीं आ रहा होगा। ये है हिरोशिमा की वो तस्वीर जिसमें बच्चों कोई भी नहीं बचा, कोई भी नहीं। एक ही बम, bomb blast में एक ही साथ में अस्सी हजार लोग पहली बार में मर गए बेटा, अस्सी हजार लोग एक ही बारी में मर गए। सोचो कि एक ब्लास्ट में सिर्फ अस्सी हजार, वो भी उस टाइम पर बच्चों जब टेक्नोलॉजी कुछ नहीं थी। आज के ज़माने में टेक्नोलॉजी बहुत विकसित हो गई है। ये 1945 की बात है, आज 2020 चल रहा है। अगर ये bomb blast आज हुआ तब सोचो कि क्या हो सकता है। तब बच्चों अगर आप लोगों को ऐसे ही और दिलचस्प चीज़ें जाननी है तो आप बच्चों class 7 hindi Medium को सब्सक्राइब कर सकते हो, चैनल को लाइक कर सकते हो, अपने बाकी अन्य दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। और बच्चों मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि नेक्स्ट टॉपिक आपको किस चीज़ पर, किस चीज़ के बारे में समझना है। तब तक के लिए हम लोग चलते हैं, धन्यवाद।